Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft access की है और वो तमाम सॉल्यूशंस आपको आज मिल जाएंगे जो आप चाहते थे, यानी कि एक पूरा ही सॉफ्टवेयर आप डिजाइन कर पाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो। तो अभी देख सकते हैं एक टेबल हमने बनाया है और ये टेबल कुछ इस तरह से बना हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से। ये देखिए, यहाँ पर एक आईडी लिया हुआ है जिसे मैंने ऑटो नंबर रखा है, फिर यहाँ पे स्टूडेंट का नेम है, फिर hindi english दो सब्जेक्ट्स हैं और इन दोनों को दो हज़ार सोलह वर्जन में एक खास बात है कि आप यहीं पर ऐड कर सकते हो, तो यहीं पे मैंने ऐड भी कर लिया इन दोनों के मार्क्स को, ठीक है। तो यहाँ से एक टेबल बन गई और ये टेबल कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेगी। अब यहाँ पर ये कुछ नेम है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, हालांकि आईडी के हिसाब से आप ये देख सकते हो, रिपीट होने से तो कोई मतलब है नहीं। यहाँ पे कुछ रिकॉर्ड्स को फिल कर लेता हूँ, अठहत्तर कर दिया, यहाँ पे यहाँ पे पचपन कर दिया और फिर यहाँ पे आके चौवालीस कर दिया, पचपन कर दिया, फिर यहाँ पे आऊंगा और यहाँ पे छियासठ, यहाँ पे सड़सठ, ऐसे करके मैंने कर दिया है। तो ये तमाम स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं। इसके बाद यहाँ पे एक क्वेरी मैंने बनाई है और क्वेरी कुछ इस तरह से बनाई है, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये ये हमारी क्वेरी है और ये क्वेरी में ये जो क्राइटेरिया है ये हमने लगाया है, यानी कि फॉर्म के अंदर जो मेरा फॉर्म है फॉर्म माई, इसके अंदर मैं आईडी के बेस पे सर्च करूंगा और, और वो डिटेल आए रिपोर्ट में, तो ये क्वेरी हमने लगा दी, ठीक है। और यहाँ पे उससे भी पहले एक फॉर्म बनाया और ये फॉर्म की खास बात क्या है कि यहाँ एक कॉम्बो बॉक्स बना दिया है। तो यहाँ पे सेवन नंबर का रिकॉर्ड अगर सर्च करता हूँ तो सिर्फ सेवन नंबर का रिकॉर्ड आएगा और यहाँ से अगर कोई और नंबर का रिकॉर्ड सर्च करता हूँ जैसे फाइव, तो यहाँ पे फाइव नंबर का ही रिकॉर्ड प्रिंट होकर आएगा, हमारे सामने खुल करके आएगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे अब रिपोर्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे रिपोर्ट पे आप आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सबकी रिपोर्ट यहाँ पे आई हुई है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये सबकी रिपोर्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या चाहता हूँ कि जब मैं यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स में सेलेक्ट करूं फाइव तो सिर्फ फाइव नंबर का रिपोर्ट ही प्रिंट होकर आए। तो ये कैसे होगा, इसी की बात करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है हमें, सबसे पहले यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। हम यहाँ से नई फाइल लेंगे और उसमें ये सारी चीजें क्रिएट करेंगे। तो यहाँ से सारी चीजों को क्लोज कर देता हूँ और यहाँ से Microsoft access को दोबारा से ओपन करता हूँ। स्टार्ट बटन पे जाके क्लिक करके और Microsoft access ओपन करता हूँ। जैसे कि देख सकते हैं Microsoft access हमने ओपन कर लिया। यहाँ पे ब्लैंक database पे करता हूँ क्लिक, एक छोटा सा सॉफ्टवेयर डिजाइन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे चाहे तो कोई नाम दे सकते हैं अपने database को, मैंने बाय डिफॉल्ट नेम ही रखा है करता हूँ। और फिर यहाँ पे इस टेबल को कोई नाम दे सकते हैं, जैसे मैं कर देता हूँ स्टूडेंट डाटा, ये टेबल का नाम है हमारे, और यहाँ पे एंटर प्रेस कर देता हूँ तो ये इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पे स्टूडेंट का रोल नंबर आएगा तो यहाँ पे रोल नंबर कर देता हूँ और यहाँ पे ऑटो नंबर रखता हूँ और यहाँ पे स्टूडेंट का नेम आएगा स्टूडेंट नेम, ओके, ये कर दिया हमने। और यहाँ पर आएगा अब आ, वो सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट्स के मार्क्स को हमें ऐड करना है, तो यहाँ hindi कर देता हूँ पहला सब्जेक्ट, दूसरा सब्जेक्ट english कर देता हूँ। ये दो सब्जेक्ट ही रखता हूँ अभी, समझा देता हूँ आपको, फिर आप बेहतर तरीके से इसे कर पाएंगे, घर पे ही अपना सॉफ्टवेयर डिजाइन कर पाएंगे। यहाँ टोटल कर देता हूँ और ये यहाँ से जा करके, और ये दो हज़ार सोलह वर्जन में खास बात है कि यहाँ पे जाके कैलकुलेटेड फील्ड का प्रयोग करके टोटल अपना कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये यहाँ से नंबर कर देता हूँ और इसको भी कर देता हूँ नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे कैलकुलेटेड फील्ड का प्रयोग हमें करना है, तो यहाँ कैलकुलेटेड पे चले चलते हैं और यहाँ पे हम कैलकुलेट करेंगे। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले क्या करता हूँ, is equal to कौन कौन से सब्जेक्ट है, hindi है, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ hindi प्लस english, यही दो सब्जेक्ट है हमारे पास, और भी सब्जेक्ट होंगे तो और भी सब्जेक्ट को आप ऐड कर सकते हैं। और इसे क्लोज कर देंगे और यहाँ से व्यू पे करेंगे क्लिक और यहाँ से सेव कर देंगे। तो यहाँ पे जब हम कोई मार्क्स एंटर करेंगे तो ये टोटल अपने आप करके दे देगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है राम, ओके, और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पैंतालीस मार्क्स है hindi में और पचपन मार्क्स है english में, तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स अपने आप आ गया। इसी तरह से यहाँ पे कर देता हूँ श्याम, और यहाँ पे छप्पन मार्क्स है पहले सब्जेक्ट में और सरसठ मार्क्स है दूसरे सब्जेक्ट में, तो यहाँ पे टोटल अपने आप होके आ रहा है। फिर इसी तरह से तीसरे स्टूडेंट का नाम लिख लेता हूँ यहाँ पे मनोज, और यहाँ पे सतहत्तर और यहाँ पे सरसठ, ये इस तरीके से यहाँ पे कर दिया हमने। और यहाँ पे इसको सेव भी कर लेता हूँ, तो ये सेव भी कर लिया। यहाँ से इसे क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक टेबल हमने बना ली है जिसमें हमने कुछ रिकॉर्ड्स एंटर करा लिए हैं, ठीक है। आप चाहे तो और भी रिकॉर्ड एंटर करा सकते हैं। यहाँ पे अब क्रिएट पे चलना है और क्रिएट पर चलने के बाद यहाँ पे एक फॉर्म डिजाइन करना है। तो यहाँ फॉर्म विजार्ड पे चलते हैं, यहाँ से डिजाइन करते हैं हम। यहाँ फॉर्म विजार्ड पे जाइए और ये हर एक चीज हमें चाहिए, सारी डिटेल्स चाहिए, ठीक है, स्टूडेंट डाटा से। तो ये ले लिया हमने और यहाँ पे आके और यहाँ मॉडिफाई डिजाइन में जाके और इसको फिनिश कर देता हूँ। तो यहाँ पे फॉर्म भी हमारे पास क्रिएट होकर आ जाएगा। ये देख सकते हैं ये फॉर्म हमारे पास आ चुका है। अब इस फॉर्म को थोड़ा हम डिजाइन करेंगे, सही करेंगे। ये देखिए ये काफी लंबा है, इसको छोटा कर देते हैं यहाँ से ताकि ये फॉर्म लाइक दिखने लगे, ठीक है। और ये यहाँ से थोड़ा सा ओके, और ये इस तरीके से यहाँ पे, और फिर ये ऐसे, ओके। और यहाँ से इसको छोटा भी कर लेता हूँ ताकि ये देखिए ये छोटा भी कर लिया हमने। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये जो स्टूडेंट डेटा लिखा हुआ है टाइटल, इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे हमें कॉम्बो बॉक्स बनाना है। कॉम्बो बॉक्स क्यों बनाना है? क्योंकि हम उसी के बेस पे सर्च करेंगे, ठीक है। स्टूडेंट आईडी यानी रोल नंबर के बेस पे सर्च करेंगे। पहले यहाँ का बैकग्राउंड चेंज कर लेता हूँ, तो यहाँ होम पे जाके और यहाँ से बैकग्राउंड जो भी आप रखना चाहते हो यहाँ से रख सकते हैं। तो ये हल्का बैकग्राउंड मैं रखता हूँ। यहाँ पर भी बैकग्राउंड हम चाहे तो चेंज कर सकते हैं, तो कोई एक बैकग्राउंड यहाँ पर भी रख लेता हूँ। और इस पूरे को हमें सिलेक्शन में लेकर के और मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसे यहाँ से बोल्ड कर देता हूँ और ये कर देता हूँ कलर इसका ब्लैक में, ठीक है। इसको चाहे तो और भी छोटा भी बना सकते हो, ये लेवल की हमें बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, इसको छोटा ही रखना ठीक है। तो यहाँ से लेवल को छोटा कर लेते हैं, लेवल बहुत ज्यादा बड़ा है, इसको छोटा कर लिया, इसको और इसको भी। इसका कलर रह गया, ये रह गया सिलेक्शन में से, तो यहाँ से जाके बोल्ड और यहाँ से इसको भी ब्लैक कर देंगे और इसको भी सेम। फॉर्मेट पेंटर पे चलते हैं, इसको सिलेक्शन में लेते हैं, फॉर्मेट पेंटर पे चलते हैं और इस पर क्लिक कर देता हूँ, तो ये इस तरीके से आ जाएगा ये भी। तो ये इस तरीके से हो गया। अच्छा, ये जो कलर है अंदर का, इसके बैकग्राउंड का कलर हमें व्हाइट ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ से जाके आप व्हाइट चूज कर सकते हैं, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब इसको थोड़ा छोटा भी यहाँ से कर लूंगा। अब यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स बनाना है, तो कॉम्बो बॉक्स बनाने के लिए डिजाइन पे चले जाऊंगा और यहाँ पे इस कॉम्बो बॉक्स पे क्लिक करके और यहाँ ड्रैग करवा दूंगा, तो ये विंडो ओपन होकर आएगी। अब ये विंडो में तीन ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कह रहा है I want to I want the combo box to get the values from table और क्वेरी, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है I will type the value that I want, तो इसकी जरूरत तो हमें है नहीं। और यहाँ पे find a record on my form based on the value I selected in my combo box, इसी को आप टिक कर दीजिए। और यहाँ से यहाँ पे रोल नंबर के बेस पे हमें लेना है, तो रोल नंबर कर दिया और यहाँ पे फिनिश पे कर दूंगा क्लिक, तो ये इस तरीके से आ जाएगा। इसको भी सिलेक्शन में लेकर के और ये लेबल में वन आ रहा है, वन हटा दूंगा। और अब सिलेक्शन में लेकर के और इसे भी कर दूंगा बोल्ड और ब्लैक, ठीक है। तो ये इतना हमने कर लिया और यहाँ से थोड़ा इसे नीचे की तरफ शिफ्ट करूंगा और यहाँ से व्यू पे करूंगा क्लिक, तो ये इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये बना हुआ है इस तरीके से ड्रॉप डाउन। अगर मैं थ्री सेलेक्ट करता हूँ तो रोल नंबर थ्री के रिकॉर्ड आएंगे, टू सेलेक्ट करूंगा तो टू के रिकॉर्ड आएंगे। इसे सेव कर लेता हूँ, ठीक है। स्टूडेंट डाटा के नाम से ये भी सेव हो गया है।
अब हम क्या चाहते हैं, एक क्वेरी बनाना चाहते हैं। क्वेरी क्यों बनाना चाहते हैं? क्योंकि उसी क्वेरी के बेस पर हम अपना रिपोर्ट डिजाइन करेंगे। एक्चुअली रिपोर्ट डिजाइन करेंगे तो होगा क्या, देखिए अगर रिपोर्ट डिजाइन करेंगे तो सेलेक्टेड रिकॉर्ड नहीं आएंगे, ठीक है, आपके सामने पूरा का पूरा रिपोर्ट ही जनरेट होकर आ जाएगा। इसीलिए हम चाहते हैं सेलेक्टेड रिकॉर्ड, ठीक है, प्रिंट होकर आए। जैसे अगर हम रोल नंबर टू सेलेक्ट करें फॉर्म में तो केवल रोल नंबर टू का ही रिकॉर्ड प्रिंट होकर हमें दिखाई पड़े। तो इसके लिए हमें एक क्वेरी बनानी पड़ेगी। तो इसके लिए हम चलते हैं क्रिएट पर और फिर क्वेरी डिजाइन पे चलते हैं। तो ये आ गए और यही है हमारा टेबल, ये ले लिया हमने और इसमें हमें सारी सारी वैल्यूज चाहिए। तो यहाँ पे इसको ड्रैग करके और यहाँ ले आएंगे, सारी वैल्यूज यहाँ पे आ जाएंगी। यहाँ में रोल नंबर में क्वेरी लगानी है तो यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे कहेंगे फॉर्म, ये फॉर्म आ गया, टैप कर देता हूँ और यहाँ एक्सक्लेमेशन देता हूँ और स्टूडेंट डाटा से हमें उठाना है और किसके बेस पे हम लेना चाहते हैं, तो मैं लेना चाहता हूँ रोल नंबर के बेस पे, ठीक है। तो यहाँ स्टूडेंट का जो रोल नंबर है उसी के बेस पे लेंगे हम। तो यहाँ देखिए ये लेबल नहीं लेना आपको, आपको रोल नंबर लेना। तो ये रोल नंबर ले लिया हमने और अब इसको सेव कर लीजिए। तो ये क्वेरी वन है, स्टूडेंट टी के नाम से इसे सेव कर देता हूँ, स्टूडेंट are record, ठीक है। तो ये हमने कर दिया और ये क्वेरी हमारी सेव हो गई। अब हमें रिपोर्ट जनरेट करना है तो क्रिएट पे चल के और रिपोर्ट विजार्ड पे चलते हैं। रिपोर्ट विजार्ड पे चलने के बाद ये सारी चीजें हमें चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे आइए और ये रोल नंबर को यहाँ पे हमने प्रायोरिटी दे दी और यहाँ पे जाके और यहाँ पे आके फिर यहाँ पे आइए और फिर यहाँ मॉडिफाई डिजाइन में जाके और फिर इस पे कर दीजिए क्लिक। तो ये इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे चाहे तो आप इसका भी कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, थोड़ा सेटिंग कर सकते हैं। ये देखिए ये काफी बड़ा हो गया है तो इसको थोड़ा यहाँ से छोटा कर लेता हूँ, इसको भी छोटा करूंगा यहाँ से नीचे से। ये देखिए ये छोटा कर लिया हमने। अब यहाँ पे आइए और इसको यहाँ पे शिफ्ट कर दीजिए और फिर यहाँ पे english, ये देखिए इसको इस तरीके से, ओके। ये यहाँ पे और ये जो है ना इसको यहाँ पे लेके आइए और यहाँ ऑब्टेन्ड यानी टोटल मार्क्स आ जाएगा। और इसी तरीके से इसको भी शिफ्ट कर देता हूँ, सेम ये कर दिया हमने और यहाँ पे टोटल और इसको थोड़ा सा बड़ा, ओके। तो ये इस तरीके से कर दिया हमने। आप चाहे तो पूरा का पूरा सिलेक्शन में लेकर के और यहाँ से इसको एक कलर प्रोवाइड कर सकते हैं ब्लैक, ओके। और यहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं। तो ये कर दिया हमने और यहाँ से व्यू पे कर सकते हैं आप क्लिक।
ठीक है, तो व्यू पे क्लिक किया तो अभी रोल नंबर टू सिलेक्शन में है, तो सिर्फ रोल नंबर टू का ही रिजल्ट प्रिंट होकर आ रहा है, आप देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ से फॉर्म में जाऊँ और यहाँ से रोल नंबर टू के बजाय थ्री को सिलेक्शन में ले लूँ, ठीक है, और अब वापस चलते हैं रिपोर्ट में, तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी टू ही आ रहा है। ठीक है, आपको सिर्फ रिफ्रेश ऑल पे करना है क्लिक, तो यहाँ रोल नंबर थ्री का रिकॉर्ड प्रिंट होकर आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद फिर अगर आप कोई और रिकॉर्ड प्रिंट करवाना तो फॉर्म में आ जाइए, जो भी आपको करवाना है। तो ये फॉर्म में आ गए हम, और मान लीजिए रोल नंबर वन का प्रिंट करवाना है, तो ये रोल नंबर वन हो गया। ठीक है, यहाँ पे आए और अब रिपोर्ट ओपन करता हूँ तो ये रिपोर्ट में आ गए। अभी रोल नंबर थ्री दिखाई पड़ रहा है, रिफ्रेश करिए, रोल नंबर वन का रिकॉर्ड प्रिंट होकर आ गया। तो इस तरीके से आप रिकॉर्ड प्रिंट करा सकते हैं। तो एक शॉर्ट वीडियो आपको बताने के लिए कि ये अपना खुद का सॉफ्टवेयर आप डिजाइन कर सकते हैं अपने घर पे। ठीक है, तो वीडियो पसंद आए तो इसे खूब शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.